हाय दोस्तों, welcome to my channel MERI MARZI SHOMU's Vlog। सो मैं आ चुकी हूँ ऑफिस से। सो मैं आ चुकी हूँ अभी, बहुत बहुत ज़्यादा टायर्ड हूँ। तो पहले कुछ खा लेते हैं क्योंकि बहुत भूख लगा है। मैंने शायद दो बजे लंच किया है तो अभी बहुत ज़्यादा भूख लगा है। मैं जस्ट I हूँ नहा धो के फ्रेश होके अभी थोड़ा सा खाने आई हूँ, तो चलिए थोड़ा खा लेते हैं। सो मैं दिखाती हूँ मैं क्या क्या खा खा रही हूँ, ठीक है। तो मैंने थोड़ा सा चावल लिया है और यहाँ पे है कोई माछ, माँ ने फूलगोभी दे के बनाया है, देख सकते हो। तो मैं खा लेती हूँ, अभी बहुत ज़्यादा भूख भी लगा है मुझे, तो फटाफट बैठ के खा लेती हूँ, फिर इसके बाद आप लोगों के साथ मैं बात करूँगी। सो, खाना खा के मैं आ चुकी हूँ, अभी थोड़ा बैठूँगी, फिर मम्मी पापा के लिए चाय मैं बनाऊँगी, अभी नहीं थोड़ी देर के बाद। तो <clears throat> तो एक बात हाँ, मैं अभी बोलना चाहूँगी कि अगर आप लोगों के पास अगर iPhone six and six S S ये सब है, तो अगर हैंगिंग इशू देता है तो मैं अपने एक्सपीरियंस से मैं बता रही हूँ, क्योंकि <clears throat> पहले तो ऑफ ऑन कर लेना, ठीक है, और जो जंक फाइल है उसको डिलीट कर लेना। Then <clears throat> जो एक्चुअली प्रॉब्लम ज़्यादातर देता है ना कि एट्टी नाइन्टी परसेंट लोग सोचते हैं कि उसको घोस्ट टच बोलते हैं, क्योंकि वो अपने आप ना टाइप होता रहता है, ठीक है, तो इसके लिए उसका नाम पड़ गया घोस्ट टाइप। तो <clears throat> मेरा ऐसा हो रहा था, तो मैंने सोचा क्यों ऐसा हो रहा है, ऐसा तो नहीं होना चाहिए, iPhone का iPhone तो बहुत स्मूथ रहता है। तो क्या हुआ, ज़्यादातर नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट प्रॉब्लम किस में हो रहा होता है, मैं ये बोल देती हूँ आप लोग, ये अगर आप लोगों का अगर iPhone सिक्स और सिक्स सेवन है, सिक्स एस है, तो ये, ये वाला नुस्खा आप लोग अप्लाई कर सकते हो अगर आप लोगों को ये प्रॉब्लम हो रहा है। जो स्क्रीन गार्ड है ना, स्क्रीन गार्ड अगर आपने बहुत टाइम हो गया आपने खोला नहीं, उसको क्लीन नहीं किया है, मतलब दूसरा नया नहीं लगाया है, और स्क्रीन स्क्रीन जो स्क्रीन गार्ड है वो टूट गया है, ठीक है, तो जल्द से जल्द उसको जाके रिप्लेस कीजिएगा। <clears throat> और सच बता रही हूँ, मैं दिखा दे रही हूँ, ठीक है, अभी मैं दिखा भी दूँगी कैसा मैंने <clears throat> अभी पूरा स्मूथ चल रहा है, क्योंकि मुझे ना डर लग गया था कि ऐसा, ऐसा कैसे, ऐसा कैसे चल रहा है। ये देखिए अभी पूरा पूरा चकाचक चल रहा है, रुकिए, ये देखिए उल्टा दिखाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है मुझे, तो ये देखिए ठीक है। सो अभी पूरा ठीक है। तो जो मतलब ऊपर का स्क्रीन है उसको निकाल के क्लीन करके नया वाला iphone का स्क्रीन गार्ड लगा दीजिए, तो नाइन्टी फाइव परसेंट मैं श्योरिटी दूंगी वो ठीक हो जाएगा, ठीक है। अगर आपने बहुत सारे एप्लीकेशन खोल के रखा है और आ, आ, फिर गैलरी पूरा फुल है, आपने आई क्लाउड से आई क्लाउड भी नहीं देखा, आई क्लाउड क्लीन नहीं किया, या फिर बहुत सारे बहुत सारे फाइल भी होके रखे, वो सब भी आपको देखना होगा, ठीक है। सो वो सब भी आप लोग देखिएगा। <clears throat> तो थोड़ा सा लेकिन अगर आप ये सब कुछ मेंटेन करते हैं तो मैं सच बता रही हूँ कि आपका iphone बहुत स्मूथ चलेगा, कोई Hanging इशू नहीं होगा, ठीक है। वो हम लोगों के कारण अगर लोग बोलते हैं Hanging Problem नहीं होता है, Hanging Problem सब में होता है, किसी में ऐसा नहीं कि नहीं होता है, होता ही है, ठीक है। आपका अगर फुल हो गया है तो वो कहाँ से जगह देगा आपको, कहाँ से। तो मेरे को ये प्रॉब्लम मिल रहा था क्योंकि घोस्ट टच हो रहा था मेरा फ़ोन में, तो इसके लिए मैंने <clears throat> बहुत कुछ ट्राई किया, नहीं हुआ। फिर स्क्रीन गार्ड मैंने चेंज कर दिया, अभी पूरा चकाचक एकदम पहले नए के जैसा चल रहा है। और मैंने बहुत सारे फाइल, बहुत सारे इमेजेस थे वो सब भी बहुत सारे क्लीन कर दिया, बहुत मतलब पूरा भरे पड़े हुए थे, ठीक है। सो जो सब आपके मोबाइल पे भी अगर है तो वो बॉस डिलीट कर दो, ठीक है। जो नहीं चाहिए वो रखने का क्या फ़ायदा ना। और स्क्रीन गार्ड अगर पुराना हो चुका है, ठीक है, अगर फट फटा नहीं है आपका, क्रैक नहीं हुआ है, फट फ, मतलब क्रैक नहीं हुआ है, पुराना हो हो गया है, तो आप उसको तुरंत ही जाके क्लीन करके नया वाला लगा दो, ठीक है। और अगर किसी का ऐसा हुआ है तो ये वाला <clears throat> try करो और मेरे कमेंट बॉक्स कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, ठीक है, <clears throat> ठीक हुआ है तो। तो ये एक बार ट्राई कर लो, then थोड़ा सा अभी कितना टाइम हुआ है देख लेती हूँ। अभी टाइम हुआ है सेवन थर्टी फाइव। मेरा टाइमिंग ना उल्टा रहता है, मेरा दीदी हमेशा कमेंट करती है। तो सेवन थर्टी फाइव है, ट्वेंटी टू अक्टूबर। अच्छा दोस्तों, एक बात मैं बोलना चाहूँगी, मतलब पूछना चाहूँगी, ठीक है। ये सच में मैं पूछ रही हूँ आप सबसे, जो लोग मेरा वीडियो देखते हैं, मैं उनसे मैं दरख्वास्त करूँगी आज प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ये वाला क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दीजिएगा कि आप सब लोगों की लाइफ में ऐसा कोई इंसान मिलता है ना कि जो हर बात में जी हुजूरी लगाइए हाँ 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 ऐसे मुंडी हिलाए, मिलता है ना? हाँ हाँ। मतलब गलत हो कुछ हो मतलब मतलब चेंज हो जाता है वो इंसान ना? मतलब हर चीज़ में हाँ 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 में भरता रहता है। ऐसा अगर कोई है आपके दोस्त है, कलीग है, कुछ भी है, ठीक है, मतलब या फिर आस पड़ोस में रहता है, कहीं पे भी आपके लाइफ में मिला होगा, फिर once once on a blue moon आपको, आपने मिला होगा ऐसे इंसान को, तो प्लीज़ आज के कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा, मिला है क्या, येस और नो। जस्ट आपको येस और नो कमेंट सेक्शन में देना है, ठीक है। तो मुझे मिला है, हाँ, यस। सो <laughs> कैसे होता है ना, ठीक है, इसके बारे में बाद में बात करते हैं। <laughs> इस तरह का सब, इस तरह का का इंसान आ, क्यों होते हैं पता है? जिन लोगों का कुछ नॉलेज नहीं होता है, ठीक है, वो लोग कुछ करके आगे नहीं बढ़ सकते हैं, वो लोग जी जी हजूरी करता है। जिन लोगों का कुछ <clears throat> अंदर क्वालिटी है, वो लोग कभी भी जी हजूरी तो बिल्कुल भी नहीं करेगा ना। तो मेरे हिसाब से ये रीज़न हो सकता है। तो आप लोग ये भी बताइएगा किस रीज़न से वो लोग जी हजूरी करते रहते हैं, मतलब ऑल द टाइम. तो <laughs> हंसी लगता है मुझे कभी कभी ये सब चीज़ों में, मतलब कैसे कर लेते हैं यार लोग, कैसे, हाउ, मतलब मेरे से ना ये कभी नहीं हो पाया। <laughs> लोग लोग मतलब ऐसे ऐसे लोग मिल जाते हैं मेरे को, मतलब वर्ड नहीं है इसका डिस्क्राइब करने का। अगर मिला है सच में आज बताइएगा, ठीक है, कि मिला है कि नहीं, येस और नो। अगर <clears throat> क्यों ऐसे होते हैं, जी हजूरी क्यों करते हैं, अगर रीज़न देना चाहते हो तो दे देना, ठीक है। अगर नहीं है, रीज़न नहीं देना चाहते हो तो येस और नो कर देना, ठीक है। <laughs>